नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है रजनीश, स्वागत करता हूं आपका हमारे YouTube channel connecting India Exim solution में। दोस्तों, connecting India Exim solution India का एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो आपको कई सालों से export import के अंदर कंटिन्यूसली support करता आया है, आपको आपको Procedure के बारे में बताता है, आपको कंप्लीटली समझाता है कि इंडिया से एक्सपोर्ट कैसे करें, इंडिया में इंपोर्ट कैसे करें, किस तरीके से क्या क्या सेटअप करना है, कैसे डॉक्यूमेंट बनाने होते हैं, कैसे बायर फाइंड करना होता है। तो हमारे चैनल में आपसे हमारे हर एक वीडियो में आपसे कोई चीज़ छुपाई नहीं जाती, आपको सारी चीज़ें क्लियरली समझाई जाती है। मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको हमारे आगे आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। दोस्तों, हमने आपके लिए एक फ्री लर्निंग एक्सपोर्ट सीरीज शुरू करी है, जिसके अंदर ये नेक्स्ट वीडियो हम लेके आए हैं कि what is RCMC। तो rcmc के बारे में जो है दोस्तों, हम आज के वीडियो में बात करेंगे कि RCMC registration cum membership certificate क्या होता है। कई लोगों के कॉल हमारे पास आते हैं, सर rcmc क्या होता है, किस तरीके का rcmc लेना चाहिए, अगर हम मल्टीपल प्रोडक्ट में काम कर रहे हैं तो क्या सभी अलग अलग बोर्ड्स का या कमोडिटी बोर्ड का या ईपीसी का हमें लाइसेंस लेने पड़ेंगे। तो आज सारे सवालों के जवाब जो है इस वीडियो के माध्यम से आपको मिल जाएंगे। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि वीडियो को एंड तक देखें ताकि आपको समझ में आए कि आपके प्रोडक्ट के लिए कौन सा rcmc बनेगा और अगर नहीं बनता है तो क्या करना है, क्या नहीं करना है, rcmc क्यों बनाना जरूरी है। इन सारे सवालों के जवाब जो है आपको इस वीडियो के माध्यम से मिल जाएंगे। तो दोस्तों शुरू करते हैं what is rcmc। सबसे पहले बात करते हैं rcmc क्या होता है। दोस्तों rcmc होता है REgistration cum Membership certificate। मतलब क्या होता है, हमें कुछ गवर्नमेंट की ईपीसी, एक्सपोर्ट प्रमोशन काउंसिल या कमोडिटी बोर्ड है, उनके साथ हमारा रजिस्ट्रेशन करना जरूरी है अगर हमें कुछ गवर्नमेंट के इंसेंटिव या ड्रॉबैक लेने होते हैं तो, ठीक है। तो उसके लिए हमें rcmc उनका REgistration plus Membership दोनों लेना पड़ता है। अब इसमें क्या होता है कि rcmc जो रहता है, इसकी वैलिडिटी जो रहती है rcmc की अलग अलग कमोडिटी बोर्ड और अलग अलग ईपीसी के हिसाब से अलग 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 होती है। जैसे कई ईपीसी में क्या होता है, एक साल के लिए वैलिड होता है rcmc, पर अगर आप आ, किसी एग्रो वगैरह प्रोडक्ट का लेते हैं तो एपिडा का लेते हैं तो पाँच साल के लिए वैलिड होता है। तो इस तरीके से जो है अलग अलग बोर्ड या ईपीसी का जो है rcmc की जो वैलिडिटी होती है वो अलग अलग होती है। अगर हम फीस की बात करें दोस्तों तो फीस जो है साढ़े छः हज़ार रुपये से चालू होके दस बारह हज़ार रुपये तक जाती है। डिपेंड करता है आप किस प्रोडक्ट का rcmc बनाने जा रहे हैं। तो फीस जो है, फीस भी जो है rcmc आपके प्रोडक्ट के हिसाब से अलग अलग हो सकती है। इसी के साथ बात करते हैं rcmc लेना कहां से होता है, किस किस। तो देखो दोस्तों, rcmc सबसे पहले जो है ईपीसी के माध्यम से आ, मिलता था, जैसे एक्सपोर्ट प्रमोशन काउंसिल गवर्नमेंट ने बनाई गई है। जैसे अगर आप आ, किसी भी हैंडीक्राफ्ट प्रोडक्ट का एक्सपोर्ट करने जा रहे हैं तो आपको handicraft export promotion council board का rcmc लेना पड़ता है, ठीक है। वैसे ही अगर आप आ, कारपेट कर रहे हैं तो कारपेट एक्सपोर्ट प्रमोशन बोर्ड का लेना पड़ेगा। वैसे आप केमिकल प्रोडक्ट कर रहे हैं तो कैपेक्सिल, कैमेक्सिल के सर्टिफिकेट लेने पड़ते हैं। अगर आप जो है जेम्स एंड ज्वेलरी में एक्सपोर्ट करने जा रहे हैं तो gems and jewellery export promotion councils का भी सर्टिफिकेट आपको लेना पड़ता है, मतलब Registrationcummembershipcertificate आपको जो है लेने पड़ते हैं। तो इस तरीके से जो है अलग अलग ईपीसी बनाई गई है। वो ईपीसी क्या करती है, ईपीसी हमारे जो है एक्सपोर्ट को प्रमोट करने का काम करती है, मतलब हम मतलब हमारे प्रोडक्ट के एक्सपोर्ट का प्रमोट करने का काम जो है ईपीसी करती है। साथ में कुछ कमोडिटी बोर्ड भी बनाए गए हैं, जो कमोडिटीज होती है जैसे गेहूं हो गया या कोई भी एग्रो कमोडिटीज हो गई, कोयर हो गया या साथ में आपका कोकोनट हो गए हैं, हाथ में आपका स्पाइसेस हो गया है, कैशू बोर्ड है, तो ये सब इनके एक बोर्ड बनाए गए हैं, tea board, coffee board, coir board, cashew board. तो ये सबको अलग अलग कमोडिटी बोर्ड बनाए गए हैं जिनके अंदर आपकी अगर इन कमोडिटीज के अंदर आप डील करते हैं तो आपको इनसे rcmc लेने पड़ते हैं। जैसे अगर आप एग्रो प्रोडक्ट में डील करते हैं तो आपको एपीडा का rcmc लेना पड़ता है। अगर आप कोकोनट में डील कर रहे हैं तो कोयर बोर्ड का rcmc लेना है। अगर आप टी में टी कॉफी में डील कर रहे हैं तो टी बोर्ड, कॉफी बोर्ड का आपको rcmc लेना है। कैशू में डील करेंगे तो कैशू बोर्ड का rcmc लेना है। तो इसी तरीके से जो है आपको कमोडिटी बोर्ड में भी सेम फैसिलिटीज मिलती है जो ईपीसी के द्वारा प्रोवाइड कराई जाती है। तो दोनों ही कमोडिटी बोर्ड और एक्सपोर्ट प्रमोशन काउंसिल दोनों ही गवर्नमेंट की संस्थाएं होती है जो आपके प्रोडक्ट के एक्सपोर्ट को प्रमोट करने का काम करती है। ट्रेड फेयर जो है ईपीसी के द्वारा ऑर्गेनाइज कराए जाते हैं जिसमें आप लोग पार्टिसिपेट करते हैं, जो जो उनके मेंबर होते हैं। मेंबरशिप का क्या फायदा है? यही फायदा है कि अगर आप उनके मेंबर बनते हैं तो वो आपको ट्रेड फेयर में लेके जाती हैं। जो डोमेस्टिक भी लगते हैं तो उनमें भी गवर्नमेंट की सब्सिडाइज रेट के ऊपर आपको पार्टिसिपेट करने को मिलता है, और इंटरनेशनली भी जो है ट्रेड फेयर ऑर्गेनाइज होते हैं उनमें भी आप जो है सब्सिडाइज रेट के ऊपर जाके अपना ट्रेड फेयर को ज्वाइन कर सकते हैं। तो rcmc लेने के ये फायदे हैं, साथ में आपको ड्रॉबैक भी जो है rcmc से मिलता है। ठीक है, तो अभी तो ये बात हुई कि भाई जिन जिन के जो प्रोडक्ट हैं उस प्रोडक्ट के हिसाब से rcmc मिल जाता है, कि जो भी प्रोडक्ट्स आपका है उस हिसाब से आप सर्च कर लेंगे कि EPC and commodity board in India. मैं कोशिश करूंगा कि डिस्क्रिप्शन के अंदर भी आपको कंप्लीटली ईपीसी और कमोडिटी बोर्ड की लिस्ट दे दूंगा, तो आप चेकआउट कर सकते हैं उनकी वेबसाइट, ताकि आपको ये पता चले कि आपका प्रोडक्ट कौन से कमोडिटी बोर्ड या ईपीसी के अंदर आता है। अब बात करते हैं कि कई लोग बोलते हैं कि सर हम तो मल्टीपल प्रोडक्ट में डील करते हैं, जैसे स्पाइसेस बोर्ड का rcmc का करीब दस बारह हज़ार रुपये का खर्चा आता है, एपीडा का करीब छः हज़ार सात हज़ार रुपये का खर्चा आता है, ठीक है, या और कोई दूसरी अलग ईपीसी वगैरह हो गई तो उनके सबके खर्चे अलग अलग आते हैं, मतलब सबकी चार्जेस अलग हैं। तो अब जैसे किसी को एग्रो प्रोडक्ट में भी डील करना है, किसी को स्पाइसेस में भी डील करना है, किसी को कोकोनट में डील करना है, किसी को कॉफ़ी में डील करना है, किसी को टी में डील करना है या कारपेट में डील करना है, या मल्टीपल प्रोडक्ट में अगर आप डील करते हैं तो लोग बोलते हैं क्या फिर हमें सबके rcmc लेने पड़ेंगे, तो फिर ये तो कॉस्टिंग बहुत ज़्यादा आ जाती है इस, इस हिसाब से। तो मतलब आप बारह हज़ार एक के दोगे, दस हज़ार एक को दोगे, छः हज़ार एक को दोगे, तो ऐसे तो आपकी कॉस्टिंग बहुत ज़्यादा आ जाती है। तो ऐसा बिल्कुल नहीं है दोस्तों, अगर आप मल्टीपल कैटेगरी में एक्सपोर्ट करते हैं तो मल्टीपल कैटेगरी में आपको सिर्फ एक rcmc लेना होता है, वो होता है fieo का, federation of Indian export organisation का आपको जो है rcmc लेना पड़ता है। वो एक ही rcmc आप मल्टीपल अगर प्रोडक्ट में आप डील कर रहे हैं तो सिर्फ fieo का rcmc आप ले सकते हैं। और अगर एक प्रोडक्ट में डील कर रहे हैं और अगर उसकी ईपीसी बनी हुई है तो आप उसमें ले लें। और अगर आपके प्रोडक्ट से के रिलेटेड कोई ईपीसी है ही नहीं या कमोडिटी बोर्ड है ही नहीं, जैसे आपका प्रोडक्ट किसी ईपीसी या, या कमोडिटी बोर्ड में नहीं आता है तो भी आप fieo का rcmc ले सकते हैं। मतलब बात आपको समझ में आ गई होगी कि अगर आपका प्रोडक्ट किसी भी ईपीसी या कमोडिटी बोर्ड के अंदर नहीं आता है तो आप fieo का rcmc लें, या फिर आप मल्टीपल प्रोडक्ट के अंदर डील कर रहे हैं तो भी आप fieo का rcmc ले सकते हैं। तो आपको बात समझ में आई होगी दोस्तों कि आपको किस तरीके से rcmc लेना है। rcmc अगर आपको कोई भी प्रोडक्ट का किसी भी ईपीसी का rcmc लेना है तो आप हमारे स्क्रीन पे दिए गए नंबर पर हमसे कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। हम आपके लिए सारे rcmc जो है एक रीजनेबल प्राइस के ऊपर बना के देते हैं। तो कॉन्टेक्ट करें seven zero one four triple five two five eight के ऊपर और हम जो है आपको rcmc से रिलेटेड जो भी आपकी क्वेरी रहेगी वो मैं सॉल्व करने की कोशिश करूंगा। सीधा नंबर जो है मेरे को डायरेक्टली कनेक्ट होता है तो आप मुझसे डायरेक्टली पूछ सकते हैं। आपकी कोई भी एक्सपोर्ट इंपोर्ट से रिलेटेड कोई भी सवाल जवाब है तो आप मुझसे कर सकते हैं, जिसमें मैं आपको आपकी क्वेरी जो भी रहेगी उसका प्रॉपर मैं आंसर आपको दूंगा। साथ में हम जो है आपके लिए एक सेवन डेज का ऑनलाइन ट्रेनिंग प्रोग्राम लेके आए हैं, जिसके अंदर हम सिखाते हैं आपको कि इंडिया से एक्सपोर्ट कैसे करना है, इंडिया में इंपोर्ट कैसे करना है, उसका प्रोसीजर क्या है, क्या क्या डॉक्यूमेंट आपको बनाने पड़ते हैं, किस तरीके से मार्केटिंग करनी है, किस तरीके से बायर फाइंड करना है। करीब करीब आठ नौ साल से मैं इस बिजनेस के अंदर हूं, जिसमें हमने कई सारे एक्सपोर्ट किए हैं, कई सारे बायर के साथ बात करी है, कई सारे बायर बनाए हैं। आप हमारी वेबसाइट W W dot connecting India Exim solution पर विजिट करके हमारे जो हम एक्सपोर्ट करते हैं, शिपमेंट करते हैं, उनके बारे में देख सकते हैं। प्लस हमारे रिव्यूज़ भी जो है, हमारे क्लाइंट के रिव्यूज़ भी जो है आप हमारी वेबसाइट के माध्यम से देख सकते हैं। हमारी वेबसाइट का लिंक भी आपको जो है हमारे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। साथ में आप ज्वाइन कर सकते हैं हमारा टेलीग्राम चैनल, जिसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। उस टेलीग्राम चैनल के अंदर आपको लेटेस्ट अपडेटेड नॉलेज जो एक्सपोर्ट इंपोर्ट के अगर आपको जानकारी चाहिए रहे, एक्सपोर्ट इंपोर्ट में क्या चल रहा है, अगर आप ये जानने में इंटरेस्टेड हैं तो आप उस चैनल को ज्वाइन करें, जहां पे हम रेगुलरली नई नई अपडेट जो है आपके लिए लाते रहते हैं। अगर एक्सपोर्ट इंपोर्ट से रिलेटेड कोई ड्रॉबैक आया है, कोई भी गवर्नमेंट की बेनिफिट्स हैं या कोई भी गवर्नमेंट की न्यूज़ अगर उसके अंदर आई है एक्सपोर्ट इंपोर्ट से रिलेटेड, तो वो आपको जो है हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिलती रहती है। तो आशा करता हूं दोस्तों वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.